Hello everyone, hope you're all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो lost spring हमारे चैप्टर का नाम है, class twelfth English flamingo book का चैप्टर नंबर सेकंड है ये। तो हम इसके वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आंसर को कवर कर रहे हैं और अगर आप इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी वीडियोस कवर्ड हैं देखना चाहते हैं तो उनके प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो जो क्वेश्चन आज हम कवर करेंगे वो है how would the lives of the children change if the government suddenly enforced law against child labour in Firozabad. कि अगर गवर्नमेंट एक कानून को लागू कर देती है जो कि बाल श्रम के विरुद्ध होगा फिरोजाबाद में, तब बच्चों की ज़िंदगियों पर क्या असर पड़ेगा जो बच्चे फिरोजाबाद में रहते हैं। कि गवर्नमेंट ये कानून बना दे कि किसी भी बच्चे से कोई भी बाल श्रम नहीं कराया जाएगा, तो क्या इन बच्चों की ज़िंदगी पर कोई असर पड़ेगा? तो क्वेश्चन आपसे यही पूछ रहा है, आंसर होगा if the government enforced law against child labour in Firozabad the children's lives would change a lot. कि अगर गवर्नमेंट ये कानून लागू कर देती है फिरोजाबाद में किसी भी बच्चे से मजदूरी नहीं कराई जाएगी, तो ये बच्चों की ज़िंदगियों पर बहुत ज़्यादा असर डालेगा। These children will now start going to school instead of working in dangerous places like bangle factories. अब होगा क्या कि ये बच्चे जो है अब स्कूल जाना शुरू कर देंगे बजाय इसके कि वो ख़तरनाक स्थानों पर काम करने के लिए जाएं। और ख़तरनाक स्थान कैसे, जैसे कि जो चूड़ी बनाने वाली फैक्ट्रीज होती है। फिरोज़ाबाद में जितने भी गरीब लोग हैं उनके बच्चे ज़्यादातर चूड़ी बनाने वाले कारखानों में काम करने के लिए जाते हैं और फिरोज़ाबाद में कांच का जो सामान है उसी चीज़ के लिए फिरोज़ाबाद फेमस भी है। तो यहाँ पर अगर कानून बना दिया जाएगा कि कोई भी इंसान बच्चों से मजदूरी नहीं कराएगा तो ये बच्चे जो है स्कूल जाएंगे बजाय इसके कि वो फैक्ट्रीज में जाएं। This would allow them to learn, play and just be kids. और अब इसके लिए ये उनके लिए ये एक आज्ञा हो जाएगी कि वो खेलें कूदें बिल्कुल एक बच्चे की तरह, जैसे कि हर बच्चे का एक सपना होता है कि उन्हें कुछ सीखना चाहिए, खेलना चाहिए, स्कूल जाना चाहिए, तो शायद इन बच्चों की ज़िंदगियां भी ऐसी हो जाएं। By going to school they will be able to learn new things, make friends and improve their talents. और जब वो स्कूल में जाएंगे तो क्या होगा कि एक तो उनका टैलेंट्स इम्प्रूव होगा और दूसरे वो नए नए दोस्त बनाएंगे और नई चीज़ों को सीखेंगे। और नई चीज़ों को सीखने का क्या फ़ायदा होगा स्टूडेंट्स कि वो अपने लिए कुछ स्किल्स को डेवलप कर पाएंगे और बजाय कि वो एक मज़दूर बनकर सारी ज़िंदगी को काट दे, वो अपने लिए एक बेटर फ्यूचर को प्राप्त कर सकेंगे, अपने लिए कुछ अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो दुनिया में, समाज में ढूंढ सकेंगे।
On the basis of education, they will be able to get good jobs for themselves and they will not need to work in any factory. अब अपनी इसी शिक्षा के आधार पर क्या होगा कि वो अपने लिए समाज में खुद के लिए अच्छी जॉब को ढूंढ सकेंगे और अब उनको किसी भी फैक्ट्रीज में काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Learning in school would prepare them for a better future. School में जाना, वहाँ पर जाकर कुछ सीखना उनको अच्छे भविष्य के लिए तैयार कर सकेगा। Through their good career they will be able to bring their family out of poverty. और अपने गुड करियर के बदौलत क्या होगा कि वो अपने परिवार को भी गरीबी से बाहर निकाल पाने में सक्षम होंगे। And thus they will be able to choose a safe and healthy life for their self and family. और इसी वजह से क्या होगा कि इस प्रकार वो अपने लिए एक सुरक्षित और हेल्दी लाइफ को चूज़ कर पाएंगे, अपने लिए और अपने परिवार को एक अच्छी लाइफ को वो प्रोवाइड कर पाएंगे। तो जो बच्चे कम उम्र में स्कूल जाने के बजाय बाल श्रम करना शुरू कर देते हैं तो ऐसे में उनकी जो लाइफ है पूरी तरह से बर्बाद हो जाती है। Overall we can say that if the government bans child labour, कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं स्टूडेंट्स कि अगर गवर्नमेंट जो है चाइल्ड लेबर को बैन कर दे, उस पर प्रतिबंध लगा दे, then these children will go to school instead of working in factories. तभी जो बच्चे हैं स्कूल जाएंगे बजाय कि इसके वो फैक्ट्रीज में जाएं काम करने के लिए। And this will prove to be a very beneficial step for their lives. और ये जो होगा एक बहुत ही लाभदायक स्टेप होगा, कदम होगा उनकी खुद की ज़िंदगियों के लिए, उनके खुद के बेटर फ्यूचर के लिए। तो गवर्नमेंट अगर बाल श्रम को फिरोज़ाबाद में बैन कर देती है, उसके विरोध में कुछ कानून लेकर आती है, उन्हें लागू करती है, तो शायद ये बच्चे गरीबी से बाहर निकल पाएंगे। छोटी उम्र में ही इन्हें काम करने से बच जाना पड़ेगा और ये काम नहीं करेंगे तो इनके पेरेंट्स इन्हें स्कूल भेजेंगे। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर अवेलेबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.